Good morning students, YouTube channel India old age में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में घटोत्कच एवं चंद्रगुप्त प्रथम का इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, गुप्त वंश का जो साम्राज्य विस्तार है, गुप्त वंश का जो संस्थापक है, इन सब के बारे में संक्षिप्त रूप से हमने पहले वाले वीडियोज में जानकारी प्राप्त की थी। और गुप्त वंश से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य, गुप्त वंश की विशेषताएं, इन सब के बारे में हमने पहले पढ़ा है, तो आप प्लेलिस्ट में जाके और इन सब के वीडियो देख सकते हैं। ठीक है, तो देखिएगा, यदि आपने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण सूचना इतिहास विषय से संबंधित पहुंच सके और एग्जाम की अच्छे से तैयारी कर सकें। ठीक है, तो देखिए पढ़ते हैं घटोत्कच एवं चंद्रगुप्त प्रथम का इतिहास। गुप्त राजवंश की स्थापना 275 ईस्वी में महाराज गुप्त द्वारा की गई थी। महाराज गुप्त का नाम श्रीगुप्त था। श्रीगुप्त का कोई अभिलेख या सिक्का नहीं मिलता। दो मुहरें, जिनमें से एक के ऊपर संस्कृत और प्राकृत मिश्रित मुद्रालेख गुप्त से तथा दूसरे के ऊपर संस्कृत में श्रीगुप्त से अंकित है। गुप्तवंश का दूसरा शासक महाराज घटोत्कच हुआ, जो श्रीगुप्त का पुत्र था। प्रभावती गुप्ता के पूना तथा रिद्धपुर ताम्रपत्रों में उसे ही गुप्तवंश का प्रथम शासक बताया गया है। स्कंदगुप्त के सूपिया अर्थात रीवा के लेख में भी गुप्तों की वंशावली घटोत्कच के समय से ही प्रारंभ होती है। इस आधार पर कुछ विद्वानों का सुझाव है कि वस्तुतः घटोत्कच ही इस वंश का संस्थापक था तथा गुप्त या श्रीगुप्त कोई आदि पूर्वज रहा होगा, जिसके नाम का आविष्कार गुप्तवंश की उत्पत्ति बताने के लिए कर लिया गया होगा। किंतु इस प्रकार का निष्कर्ष तर्कसंगत नहीं है। गुप्त लेखों में इस वंश का प्रथम शासक श्रीगुप्त को ही कहा गया है। ऐसा प्रतीत होता है कि यद्यपि गुप्त वंश की स्थापना श्रीगुप्त ने की थी, किंतु उसके समय में यह वंश महत्वपूर्ण स्थिति में नहीं था। घटोत्कच के काल में ही सर्वप्रथम गुप्तों ने गंगा घाटी में राजनैतिक महत्ता प्राप्त की होगी। अल्तेकर तथा आर जी बसा का विचार है कि उसी के काल में गुप्तों का लिच्छवियों के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित किया गया होगा। संभवतः इसी कारण कुछ लेखों में घटोत्कच को ही गुप्तवंश का आदि राजा कहा गया है। उसके भी कोई लेख अथवा सिक्के नहीं मिलते हैं। इन दोनों शासकों की किसी भी उपलब्धि के बारे में कोई खास जानकारी नहीं मिलती। इन दोनों के नाम के पूर्व महाराज की उपाधि को देखकर अधिकांश विद्वानों ने उनकी स्वतंत्र स्थिति में संदेह व्यक्त किया है। चंद्रगुप्त प्रथम। तो सर्वप्रथम चंद्रगुप्त प्रथम ने गुप्तों को शकों की दीनता से मुक्त किया था। चंद्रगुप्त प्रथम ने ही सर्वप्रथम महाराजाधिराज की उपाधि धारण की थी।
महाराज घटोत्कच का पुत्र और उत्तराधिकारी चंद्रगुप्त प्रारंभिक गुप्त शासकों में सर्वाधिक शक्तिशाली था। राज्यारोहण के बाद उसने अपनी महत्ता सूचना सूचित करने के लिए अपने पूर्वजों के विपरीत महाराजाधिराज की उपाधि ग्रहण की। लिच्छवियों के साथ वैवाहिक संबंध। चंद्रगुप्त प्रथम के शासनकाल की सर्वाधिक महत्वपूर्ण घटना गुप्तों तथा लिच्छवियों के बीच वैवाहिक संबंध की स्थापना की है। चंद्रगुप्त एक दूरदर्शी सम्राट था। लिच्छवियों का सहयोग और समर्थन प्राप्त करने के लिए उसने उनकी राजकुमारी कुमारदेवी के साथ अपना विवाह किया। इस वैवाहिक संबंध की पुष्टि दो प्रमाणों से होती है। एक प्रकार के स्वर्ण सिक्के, जिन्हें चंद्रगुप्त कुमारदेवी प्रकार, लिच्छवी प्रकार, राजा रानी प्रकार, विवाह प्रकार आदि विभिन्न नामों से जाना जाता है। इस प्रकार के लगभग 25 सिक्के गाजीपुर, टांका, फैजाबाद, मथुरा, वाराणसी, अयोध्या, सीतापुर तथा बयाना, जो राजस्थान के भरतपुर जिले में स्थित है, से प्राप्त किए गए हैं। उल्लेखनीय है कि हाल ही में इस प्रकार का एक चांदी का सिक्का भी प्रकाश में आया है। सिक्के की बनावट तथा आकार प्रकार स्वर्ण मुद्रा जैसी ही है। यदि इसे स्वीकार कर लिया जाए तो हमें ये मान लेना पड़ेगा कि गुप्तवंश में सर्वप्रथम चंद्रगुप्त प्रथम ने ही रजत मुद्राओं का प्रचलन करवाया था, न कि चंद्रगुप्त द्वितीय ने, जैसा कि अभी तक माना जाता रहा है। रजत मुद्राएं भारत में गुप्तों के पूर्व की भी प्राप्त हुई हैं। इन सिक्कों के मुख भाग पर चंद्रगुप्त तथा कुमारदेवी की आकृतियां उनके नामों के साथ साथ अंकित हैं और पृष्ठ भाग पर सिंह वाहिनी देवी के साथ साथ मुद्रालेख लिच्छवी है उत्कीर्ण है। समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति अभिलेखों में उसे लिच्छवि दौहित्र अर्थात लिच्छवी कन्या से उत्पन्न बताया गया है। ठीक है, अब देखिएगा चंद्रगुप्त प्रथम की विजय। चंद्रगुप्त प्रथम की विजयों के विषय में ज़्यादा जानकारी नहीं मिलती। वायुपुराण में किसी गुप्त राजा की साम्राज्य सीमा का वर्णन करते हुए बताया गया है कि गुप्त वंश के लोग गंगा के किनारे प्रयाग तक तथा साकेत और मगध के प्रदेशों पर शासन करेंगे। जिस साम्राज्य सीमा का उल्लेख यहाँ हुआ है उसका विस्तार पूर्व में मगध से लेकर पश्चिम में प्रयाग तक था। स्पष्ट है कि यह साम्राज्य सीमा चंद्रगुप्त प्रथम के समय की ही है, क्योंकि उसके पूर्ववर्ती दोनों शासक अत्यंत साधारण स्थिति के थे तथा उसके बाद के शासक समुद्रगुप्त का साम्राज्य इससे कहीं अधिक विस्तृत था। प्रयाग प्रशस्ति आर्यावर्त तथा दक्षिणापथ में समुद्रगुप्त की विजयों का तो उल्लेख करती हैं, किंतु पश्चिम की ओर प्रयाग के पूर्व में गंगा नदी तक के भूभाग की विजयों की चर्चा इसमें नहीं मिलती। इससे स्पष्ट होता है कि यह भाग चंद्रगुप्त के अधिकार में था। कौशाम्बी तथा कौशल के मध्य राजाओं को चंद्रगुप्त ने जीतकर उनके राज्यों पर अपना अधिकार कर लिया था।
गुप्त संवत का प्रवर्तन। चंद्रगुप्त प्रथम को इतिहास में नए संवत के प्रवर्तन का श्रेय भी दिया जाता है, जिसे बाद के लेखों में गुप्त संवत अर्थात गुप्त प्रकाल का कहा गया है। फ्लीट फ्लीट की गणना के अनुसार इस संवत का प्रचलन 319-20 में किया गया था। इसके विपरीत शाम शास्त्री जैसे विद्वानों ने इस तिथि को 200 अथवा दो सौ बहत्तर ईस्वी माना है। चंद्रगुप्त प्रथम ने लगभग 319 ईस्वी से 350 ईस्वी तक शासन किया। उसने अपने जीवन काल में ही अपने सुयोग्य पुत्र समुद्रगुप्त को अपना उत्तराधिकारी निर्वाचित कर दिया। निसंदेह वह अपने वंश का प्रथम महान शासक था। हम चंद्रगुप्त प्रथम को गुप्त साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक मान सकते हैं। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने गुप्त वंश के जो प्रारंभिक जो शासक हैं, घटोत्कच है, श्रीगुप्त है, घटोत्कच है और चंद्रगुप्त प्रथम है, इनके बारे में जानकारी प्राप्त की। और इतना कुछ पढ़ने के बाद हमको यह मान लेना चाहिए कि गुप्त वंश का जो अर्थात गुप्त साम्राज्य का जो वास्तविक संस्थापक है वह चंद्रगुप्त प्रथम ही था। ठीक है, तो इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।